हेलो फ्रेंड, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर यहाँ पे मेरे पास एक सैमसंग का सेट है, सैमसंग का जे फोर प्लस, जो कि बिल्कुल डेड कंडीशन में मेरे पास रिपेयर के लिए आया हुआ है। तो आप वीडियो पूरा देखना, इस वीडियो के अंदर इसको मैंने किस तरीके से रिपेयर किया वो मैं आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे मैं ऑन ऑफ वाला जो ये स्विच है उसको यहाँ पे मैं अगर चिमटे के मदद से शॉर्ट करता हूँ या इसको मैं प्रेस करता हूँ तो फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है। ठीक है, वीडियो में बने रहना, आपको पता चल जाएगा कि इस वीडियो में इस फ़ोन के अंदर क्या दिक्कत थी कि जो फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा था। जैसा कि आपने देखा, मैंने फ़ोन को ऑन किया और ये फ़ोन ऑन नहीं हुआ। तो एक बार इसको हम चार्ज में लगा के देख लेते हैं कि हमारी चार्जिंग भी हो रही है या नहीं हो रही है। ठीक है, तो वीडियो में बने रहना, कहाँ से किस तरीके से इस फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम थी, कैसी प्रॉब्लम थी, वो आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो देखो, यहाँ पे मैंने इस फ़ोन के अंदर चार्ज लगाया और चार्जिंग में कोई भी इंडिकेट शो नहीं कर रहा है, डिस्प्ले में कुछ भी शो नहीं कर रहा है। मैं आपको एक बार चार्जिंग दिखा देता हूँ दूसरे फ़ोन में लगा के। तो यहाँ पे देख सकते हो ये फ़ोन चार्ज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि आपको ये समझ में कंफर्म हो जाए आप कि हाँ ये जो मैंने चार्जर लगाया वो ठीक है। तो एक बार फिर से इसको हम चार्जिंग लगाते हैं और देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी डिस्प्ले पे कोई भी लोगो या कुछ भी नहीं है। और अभी हम इसको इसको स्टेप बाय स्टेप चेक भी करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये कुछ भी जो है शो नहीं कर रहा है। और इसको हम एक बार फिर से ऑन करके देखते हैं एक बार। देखो चार्जिंग मैंने लगाया है, कोई एक बार एक बार फिर से ऑन करके देखते हैं। फ्रेंड ये वीडियो लंबी होगी, तकरीबन 1819 मिनट की ये वीडियो होगी और वीडियो पूरा देखना। और इसको मैंने किस तरीके से रिपेयर किया, क्योंकि ये आपके पास भी इस तरीके की प्रॉब्लम आ सकती है, बट ये कहीं पे इस तरीके से रिपेयर है, कहीं दिखाया नहीं है और कहीं रिपेयर हुआ हुआ नहीं है। ये फ़ोन डेड कंडीशन में ये रिपेयर हुआ नहीं है। और चलो इसको हम इसका जो डिस्प्ले है सिंपली पहले उसको निकाल देते हैं यहाँ से। देख सकते हो ये पत्ता है, इसका बेल्ट है, इसको यहाँ से मैंने निकाल दिया। और इसका जो मदरबोर्ड है उसको भी हम सिंपली यहाँ से निकाल देते हैं। और निकालने के बाद इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। इसके पहले एक बार शॉर्टिंग को चेक करेंगे और इसके अंदर बैटरी कितनी चार्ज है उसको चेक करेंगे, जो कि नॉर्मल चीज़ें हैं जो आप लोग भी करते होंगे। अगर डेड फ़ोन अगर आपके पास रिपेयर के लिए आता है तो ये सब चीज़ें आप ज़रूर करते होंगे, जैसे कि फ़ोन को शॉर्टिंग को चेक कर लेना। तो यहाँ पर हम एक बार शॉर्टिंग को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर दो पॉइंट बने हुए, एक नेगेटिव और पॉजिटिव का, ये रिवर्स वाइज में चेक कर रहे हैं तो यहाँ पे नॉर्मल रीडिंग है और इधर नेगेटिव है। और फॉरवर्ड वाइज में चेक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो कोई भी वोल्टेज या कोई भी रीडिंग यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। और तो यहाँ पे कोई भी फ़ोन के अंदर कोई भी शॉर्टिंग जैसा नहीं है। और जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है कि ये सब फ़ोनों के अंदर D C to D C I C use होती है, जैसे कि मैंने एक पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, ठीक है, और उस फ़ोन के अंदर में मैं आपको रिपेयर करके दिखाया था। तो यहाँ पर देखो ये फ़ोन में बैटरी की जो कितनी चार्जिंग है वो देख सकते हो। बैटरी इसकी थ्री पॉइंट चार्ज है, यहाँ पे थ्री वोल्ट बैटरी चार्ज है, थोड़ी बैटरी कम चार्ज थी। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को थोड़ा सा पाउस करके इसको जो है मैंने थोड़ा सा बैटरी के अंदर बूस्ट कर दिया है, मतलब जो बैटरी बूस्ट करने की जो मशीन होती है उससे मैंने बैटरी को थोड़ा बूस्ट किया है। अभी हम चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर उस टाइम थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज था, यहाँ पर अभी थ्री पॉइंट फोर वोल्टेज जो है यहाँ पे हो चुका है। तो एक बार इसको हम मदरबोर्ड को लगा के एक बार फिर से इसकी जो है चार्जिंग लगा के देख लेते हैं ये चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो चलो इसको हम जो है चार्ज में लगाते हैं, पहले इसकी डिस्प्ले को लगा देते हैं और उसके बाद एक बार चार्ज में लगा के इसको देखते हैं क्या ये चार्ज पकड़ता है या नहीं पकड़ता है, ठीक है। तो चलो इसको अभी हम चार्ज में लगा देख सकते हो ये फ़ोन चार्ज हो रहा है, इसकी चार्जिंग को हम निकालते हैं और इसके अंदर लगाते हैं। यहाँ पे मैंने लगाया तो फ्रेंड आपने देखा मैंने इसको चार्ज में लगाया हुआ है और अभी भी कुछ भी चार्जिंग पे जो इंडिकेट है, कोई भी लोगो यहाँ पे अभी भी शो नहीं कर रहा है। तो ये स्टेप था, इस इस स्टेप से हम लोग चेक करते हैं फ़ोन को कि हाँ क्या दिक्कत है, बैटरी डाउन थी, बैटरी को मैंने थोड़ा सा बूस्ट भी किया, उसके बाद भी सेम कंडीशन है, कोई भी इशू है, कोई भी लोगो यहाँ पे जो है बन नहीं रहा है। नहीं तो यहाँ पे कम से कम चार्जिंग की लोगी जो है, लोगो जो होता है चार्जिंग का, जितना भी जीरो परसेंट चार्ज है तो जीरो परसेंट चार्ज भी दिखाना चाहिए, बट यहाँ पर कोई भी चीज़ें नहीं दिखा रही है, ठीक है। तो चलो अभी हम क्या करते हैं, अब इसका आप सिंपली करेंगे क्या, इसकी पहले डिस्प्ले को निकालेंगे और डिस्प्ले को निकालने के बाद अब इसकी जो काम है मेरा स्टार्ट होता है। अब इसको हम इस पे किस तरीके से काम करेंगे वो स्टार्ट यहाँ पे करना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग दिखा दिया कि फ़ोन के अंदर कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। एक बार मैं आपको फिर से इसकी शॉर्टिंग दिखा देता हूँ, क्योंकि मैंने वीडियो को बीच में पॉज किया था बैटरी को बूस्ट करने के लिए, तो आपको ये ना लगे कि मैंने बोर्ड से चेंज कर दिया है। यहाँ पे शॉर्टिंग देख सकते हो, ये नेगेटिव है, यहाँ पर जो बगल वाला है ये पॉजिटिव है, यहाँ पे कोई भी जो है शॉर्टिंग नहीं है जैसा कि आपने देखा। और एक बार इसके अंदर हम चार्जिंग का जो केबल होता है वो लगाएंगे, ठीक है, चार्जिंग का केबल लगाएंगे और इसकी जो चार्जिंग की वोल्टेज होती है वो हम बैटरी कनेक्टर पे चेक करेंगे, ठीक, क्योंकि इस कंडीशन में भी जो है कुछ ना कुछ समझ में आता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे हम चार्जिंग का जो यहाँ पे मैंने लगा दिया है और अभी हम अपने वोल्टेज की यहाँ पे 20 वोल्ट के रेंज में सेट करेंगे अपने मल्टीमीटर को। और जो चार्जिंग का जो आउटपुट लाइन होता है, ठीक है, जैसे मैंने चार्जिंग लगाया और आउटपुट लाइन जो हमारी मेन आईसी को मिलेगी, जो D C to D C I C है, उसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पर वोल्टेज की जो रेटिंग है वो आ रही है और बैटरी कनेक्टर पे हम चेक करते हो तो यहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं मिल रही है। देख सकते हो यहाँ पे बैटरी कनेक्टर पे कोई भी रीडिंग नहीं मिली होगी। इससे ये समझ में आ रहा होगा आपको कि इसकी बैटरी डाउन है और बैटरी की जो चार्जिंग की जो सप्लाई है वो बैटरी कनेक्टर तक नहीं पहुँच रही है, इसके वजह से फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है, ठीक है फ्रेंड। तो ऐसा नहीं है, आप वीडियो में बने रहना, किस तरीके से इस प्रॉब्लम को मैंने सॉल्व किया वो आप देखो एक बार। देखो यहाँ पर हम दोनों तरफ से चेक करते हैं तो कोई भी रीडिंग नहीं है और यहाँ से आउटपुट लाइन चेक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो फाइव वोल्ट जो है आ रहा है, ठीक है, फाइव पॉइंट टू वोल्ट जो है यहाँ पर दिखा रहा है। तो देखो अभी बैटरी कनेक्टर पे कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखाया। तो फ्रेंड मैं आपकी इसकी जो D C D to D C I C होती है उसके ऊपर का जो ये टीना या केन है जिसको मैं अभी निकाल रहा हूँ, पहले इसको हम निकाल देते हैं, क्योंकि इसके पास जो जो हमारी सेकेंडरी लाइन की शॉर्टिंग है वो हम चेक करेंगे। प्राइमरी लाइन में कोई भी शॉर्टिंग नहीं है इस फ़ोन के अंदर। तो देखो यहाँ पे D C to D C I C लगी हुई है, देख सकते हो यहाँ पर, और एक यहाँ पे एक बूस्ट कॉइल भी लगा हुआ है, ठीक है। तो इस कॉइल पे जो है हम शॉर्टिंग को चेक करेंगे, क्योंकि इस शॉर्टिंग यहाँ पे नहीं आनी चाहिए। यहाँ से आउटपुट लाइन हमारे पावर आईसी नेटवर्क आईसी को जो है जाता है। तो यहाँ पर जो है देखो एक साइड में ग्राउंड करते हैं और फ्रेंड देख सकते हो एक साइड में बीप आ रही है। चलो इसमें बीप नहीं आनी चाहिए थी फ्रेंड, और देख सकते हो एक साइड बीप आ रही है।
और ये अब इस साइड में हम चेक कर लेते हैं, इसके बगल वाले पॉइंट पर देखो इस साइड भी रीडिंग आ रही है, मतलब दोनों साइड में बीप आ रही है, मतलब जो मोबाइल है ना वो शॉर्ट दिखा रहा है, फुल शॉर्ट, नेगेटिव पॉजिटिव। और आपको पता होगा कि अगर फ़ोन के अंदर नेगेटिव पॉजिटिव शॉर्ट दिखाएगा तो आप जब चार्जिंग लगाओगे मोबाइल के अंदर कनेक्ट करोगे तो आपको बैटरी कनेक्टर पर कोई भी रीडिंग शो नहीं करेगा, ठीक है। तो फ्रेंड शॉर्टिंग जैसा कि फुल शॉर्टिंग दिखा रहा है, तो अब हम एक बार जो है इसकी जो आउटपुट की सप्लाइयाँ होती है डीसी टू डीसी के बाद वो नेटवर्क सेक्शन में जाती है, पावर सेक्शन में जाती है। तो यहाँ पर जो नेटवर्क सेक्शन वाला जो हमारा कवर है, जो नेटवर्क सेक्शन का जो ऊपर टीना लगा हुआ है, उसका जो मतलब जो सेक्शन है उसके ऊपर का जो कवर है टीना, उसको मैंने यहाँ से निकाल दिया। और निकालने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ये नेटवर्क आईसी है, उसके बगल में जो एक कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि फिल्टर में होता है, इसको एक बार हम रीडिंग करेंगे, ठीक है। देखते हैं यहाँ पर शॉर्टिंग है या नहीं है, क्योंकि आउटपुट की जो भी लाइनें होगी, ठीक है, जबकि जैसा कि आपने देखा प्राइमरी लाइन में कोई भी शॉर्टिंग नहीं, सेकेंडरी लाइन शॉर्ट दिखा रहा है। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हो एक साइड बीप आ रही है जो कि आनी नहीं चाहिए, देख सकते हो दोनों साइड बीप आ रही है, एक साइड बीप आनी चाहिए, एक साइड बीप नहीं आनी चाहिए, क्योंकि ये फिल, फिल्टर में लगा हुआ है। तो देखा आपने कि फ्रेंड दोनों तरफ बीप आ रही है, मतलब यहाँ पर भी शॉर्टिंग है। तो अब एक बार हम इसकी पावर सेक्शन को भी खोलेंगे, ठीक है। इसका जो पावर सेक्शन है इसको भी यहाँ पे हम सिंपली निकाल देते हैं। तो इसका ये पावर सेक्शन है, इसको भी हम खोल के देख लेते हैं कि यहाँ पर भी क्या चीज़ें शॉर्टिंग दिखा रही है। तो जैसा कि यहाँ पे फ्रेंड यहाँ पे पावर सेक्शन भी यहाँ पे मैंने निकाल दिया और इसके ऊपर का जो जो केन था, जो टीना जिसको हम बोलते हैं, वो मैंने निकाल दिया। और यहाँ पर भी कॉइल लगी हुई है पावर आईसी के बगल में, काफ़ी सारी कॉइल भी है, काफ़ी सारे कैपेसिटर हैं। तो उनमें हम एक बार चेक करेंगे उधर भी कोई शॉर्टिंग है या नहीं है। तो फ्रेंड वीडियो में बने रहना, आप स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से अगर काम करते हो तो आपका काम प्रॉपर हंड्रेड परसेंट ठीक होगा। जैसा कि यहाँ पर हम चेक कर पा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, जैसा कि आपने देखा कि बैटरी कनेक्टर पे कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा, बट आगे की जो सप्लाइयाँ हैं वो शॉर्ट है। तो चलो एक बार हम फिर से इसको चेक कर लेते हैं, इसको हम ग्राउंड करते हैं और यहाँ पर जो कैपेसिटर है देखो इस पर एक बार नेटवर्क सेक्शन पे चेक करते हैं तो दोनों साइड रीडिंग आ रही है, ठीक है। और यहाँ पे अभी एक बार ये कॉइल है, ये सबसे बड़ी कॉइल, इसको हम चेक कर लेते हैं तो देख सकते हो इस साइड भी बीप आ रही है, जो कि इसमें भी बीप नहीं आनी चाहिए थी। और दूसरे कैपेसिटर पे हम चेक कर लेते हैं तो इधर यहाँ पे बीप नहीं आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, एक साइड बीप आ रही है। और यहाँ पे देख सकते हो वोल्टेज जो है यहाँ पे जो रीडिंग है वो नॉर्मल है, ठीक है, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट फ़ोन जैसा कि आपने चेक किया तीन जगह जो है शॉर्टिंग दिखा रहा है, ठीक है। तो ये आप कंफर्म हो गए होंगे कि नेटवर्क सेक्शन में फ़िल्टर कैपेसिटर शॉर्ट नहीं होते हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, रोजिन पेस्ट का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि आपको पता है रोजिन पेस्ट काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होता है, ज़्यादा हीट लगने की वजह से वो नॉर्मल खुद ही पिघल जाता है और जहाँ पे शॉर्टिंग है वहाँ पे मेल्ट हो जाता है। तो ये DC to DC IC जो है यहाँ पर भी हम पेस्ट यहाँ पे मैंने डाल दिया है। और हम अपने डीसी मशीन भी इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। डीसी मशीन को देखो, यहाँ पर मैंने जो है फोर वोल्ट फाइव एम्पेयर में मैंने सेट किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ से इसको हम सेलेक्ट कर देते हैं कि यहाँ पर इसको हम जो है इस पे काम लेने वाले हैं, तो वहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर दिया है। और हम यहाँ पे हमारे दो पॉइंट है, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव। तो ग्राउंड वाले को हम किसी भी टीने पे या किसी भी ग्राउंड पे अटैच कर देंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा ये हमारा ब्लैक वाला पॉइंट है, इसको हम यहाँ पे अटैच कर देते हैं।
ठीक है। तो इसको हम जो टीना है यहाँ पे साइड में, इसको हम यहाँ पे जो सोल्ड कर देते हैं एक बार। तो फ्रेंड यहाँ पर जो हम इसको थोड़ा सा स्क्रैच करके इस टीने पे इसको जो है ब्लैक वाले वायर को ग्राउंड कर देते हैं। यहाँ पर जो है इसके हम इस पर जो है सोल्डिंग कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा स्क्रैच कर लेते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड ये जो ब्लैक वाला हमारा पॉइंट है डीसी मशीन का, उसको यहाँ पे हम सोल्ड कर देंगे। और क्योंकि इसका जो चिमटा होता है उसके ऊपर का जो बोर्ड में फंसाने वाला था वो ऑलरेडी टूट गया पहले से मेरे को मेरे पास, तो यहाँ पर ये ब्लैक वाले को यहाँ पे मैंने सोल्ड कर दिया। और इसकी जो पॉजिटिव वाली पॉइंट है वो हम जो DC to DC IC के बगल में जो कॉयल लगी हुई है उस पर हम टच करके देखेंगे कि आगे की जो हमारी सप्लाई है वो कौन सी शॉर्ट है, या आईसी शॉर्ट है या कोई कैपेसिटर शॉर्ट है या DC to DC IC he short है। तो फ्रेंड चलो ये आपके जो जो मेरा कॉयल है इस पर हम टच करके देखते हैं एक बार। तो हम बोर्ड को पीछे घुमा के देख लेते हैं। तो देखो ये बोर्ड है हमारा, यहाँ पे मैंने टच किया और इसके पीछे घुमा के देख लेते हैं। इधर तो कोई भी रीडिंग कुछ भी शो नहीं कर रहा है, ये पावर सेक्शन में कुछ भी शॉर्टिंग नहीं है। और ये नेटवर्क सेक्शन में फ्रेंड मैं देखता हूँ यहाँ पे तो एक दो कैपेसिटर यहाँ पर जो है देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये शॉर्टिंग दिखा रहा है। जैसा कि मैं को एक बार आपको फिर से दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर जो नेटवर्क का जो आईसी है हमारा, जो नेटवर्क पीएफ आईसी है, उसके बगल में देख सकते हो यहाँ पे एक कैपेसिटर जो कि पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है। तो अभी हम क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पे रोजन पेस्ट डालते हैं और एक बार आपको क्लियर दिखाने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल क्लियर दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपको क्लियर समझ में आए। और काफ़ी छोटा कैपेसिटर है इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होगा आपको देखने में। वैसे हम यहाँ पर देखो ये जो नेटवर्क आईसी जो कैपेसिटर है इस पर हम पॉइंट पे पॉजिटिव वाले पे टच करेंगे। देखो यहाँ पे हम टच करते हैं तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है। आपको यहाँ पे साफ साफ दिख गया होगा क्योंकि मैंने आपको दिखाने की पूरी कोशिश की है इस वीडियो में। तो देख सकते हो यहाँ पे जो कैपेसिटर है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो गया, मतलब वो जो कैपेसिटर है वो शॉर्ट है। एक बार हम फिर से आपको दिखाना चाहेंगे, ठीक है, एक बार फिर से आप देख लेना। तो देखो यहाँ पर एक बार फिर से हम दिखा देते हैं आपको। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये रोजन पेस्ट जो वो लग गया है, तो खैर कोई नहीं, हम एक बार जो है इस पर फिर से जो है आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। ये हमारा है पॉजिटिव डीसी मशीन का, इसके पॉजिटिव पे टच करेंगे और हम एक बार फिर से दिखाते हैं आपको। देखो यहाँ पे हम टच कर रहे हैं, अभी कुछ नहीं हो रहा। एक बार फिर से अच्छे तरीके से टच कर रहे हैं, टच नहीं हो पा रहा ठीक से ये वायर, तो एक बार हम फिर से टच कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखना यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक कैपेसिटर मेल्ट हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको प्रॉब्लम समझ में आ गया कि इस फ़ोन के अंदर एक कैपेसिटर शॉर्ट है, उसके वजह से हमारा फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है। जैसे कि अब जहाँ जहाँ पे मैंने आपको चेक कराया कि शॉर्टिंग आ रही है, वो सब सारी चीज़ें हम चेक करेंगे। पहले जो है इस कैपेसिटर को हम चेक कर तोड़ देते हैं यहाँ से, अपने चिमटे की मदद से इस कैपेसिटर को हम बाहर निकालते हैं। जैसा कि देख सकते हो ये कैपेसिटर है और यहाँ पे दो कैपेसिटर लगे हुए थे, तो हम दोनों को ही बाहर निकाल देते हैं। वैसे ही दोनों में से कोई एक कैपेसिटर ही शॉर्ट होगा, तो दोनों को मैंने तोड़ दिया क्योंकि अंदर वाला कैपेसिटर मुझे लग रहा है शॉर्ट है, तो दोनों को मैंने वहाँ से निकाल दिया। इसको आपको लगा देना है बाद में, ठीक है, जैसे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है उसको आपको बाद में लगा देना है। तो चलो अब हम अपने मल्टीमीटर से चेक कर लेते हैं जो कैपेसिटर जो हमारे नेटवर्क आईसी के बगल में जो कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि फुल शॉर्ट आ रहा था, उसको एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पर रीडिंग अभी दिखाने लगा है, देख सकते हो एक साइड ग्राउंड आ रहा है, एक साइड रीडिंग दिखा रहा है। तो ये जो रोजन पेस्ट का ऊपर में मैंने इस्तेमाल किया, इसको हम थोड़ा साफ़ कर देते हैं, अच्छी तरीके से साफ़ कर देते हैं, क्योंकि आपको देखने में भी समझ में आए सही तरीके से। तो लो मैंने इसको साफ़ जो है कर दिया है, ठीक है। अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर एक कैपेसिटर है जो कि मैंने पहले आपको दिखाया था, जो कि पूरा शॉर्ट दिखा रहा था, और मैंने थोड़ा सा यहाँ पे जूम भी कर दिया है। तो फ्रेंड अगर वीडियो आपको पसंद आई हमारी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और फ्रेंडों के साथ शेयर करना, क्योंकि कुछ लोगों के पास देखो यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है, एक साइड बीप आ रही है और एक साइड यहाँ पे रीडिंग शो करने लगे, जो कि पहले नहीं कर रहा था। अभी हम ये बड़ी वाली कॉइल पे चेक करेंगे, बूस्ट कॉइल जो हमारे पावर सेक्शन पे लगी हुई है, यहाँ पे इसको भी एक बार हम चेक कर लेते हैं। देखो ये यहाँ पर भी देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे भी रीडिंग आ रही है, जो कि पहले शॉर्ट दिखा रहा था, दोनों साइड में शॉर्टिंग आ रही थी। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई भी शॉर्टिंग यहाँ पे दिखा नहीं रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं D C to D C I C के पास, जहाँ पे पहले शॉर्ट दिखा रहा था, अब वहाँ पर भी शॉर्ट नहीं दिखाएगा, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड वहाँ पर भी शॉर्टिंग हट गई होगी, क्योंकि जैसा कि जहाँ जहाँ पे शॉर्टिंग दिखा रहा था वो सारी शॉर्टिंग हट गई है। तो यहाँ पर भी जो शॉर्टिंग होगी वो भी शॉर्टिंग हट गई होगी। फिर भी एक बार हम चेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार यहाँ पर भी हम शॉर्टिंग को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी फ्रेंड देख सकते हो यहाँ पर भी रीडिंग आ गई है, यहाँ पर रीडिंग नहीं आ रही थी पहले, अभी यहाँ पर भी रीडिंग आ गई है। तो फ्रेंड तो शॉर्टिंग यहाँ पे फाइनली हट गई है। अभी हम एक बार क्या करते हैं, अपने मदरबोर्ड को और ये जो कैपेसिटर है इसको भी एक बार हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड जो भी सारी चीज़ें होती है मैं आपको वीडियो में क्लियर दिखाने की कोशिश करता हूँ, और जो भी तरीका होता है, जो भी सही तरीका होता है, जो मुझे पता है, मैं उस हिसाब से आपको पूरी तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ये कैपेसिटर है, एक बार इसको फाइनली हम चेक कर लेते हैं, ये शॉर्ट है कि नहीं। काफ़ी बारीकी है तो ये थोड़ा सा चिमटे के पकड़ में नहीं आ रहा है। तो एक बार वैसे हम फिर से एक बार लास्ट पर ट्राई करते हैं इसको। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हो ये कैपेसिटर फुल शॉर्ट दिखा रहा है, ठीक है। इस एक छोटे से कैपेसिटर के वजह से आपका फ़ोन पूरा बंद पड़ा हुआ था, और देख सकते हैं यहाँ पे ये सेकेंडरी लाइन में शॉर्टिंग थी, इसके वजह से आपको बैटरी कनेक्टर पे कोई भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा था, ठीक है। चलो तो अब एक बार एक बार इस, इसको जो है हम फिट करते हैं और एक बार इसको चार्जिंग में लगा के देख लेते हैं ये फ़ोन ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि इसकी तो बैटरी डाउन है फ्रेंड, जैसा कि आपने देखा, बट इसके अंदर चार्जिंग की लोगो वो आनी चाहिए। तो इसका हम जो डिस्प्ले वो लगा देते हैं यहाँ से। और फ्रेंड अगर वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि मेहनत लगता है फ्रेंड वीडियोस बनाने में, और वीडियो पूरा देखना क्योंकि आपको वीडियो में पूरा समझ में आता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने इसको चार्ज में लगाया और देख सकते हो यहाँ पे चार्ज में लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो चार्जिंग यहाँ पे हमारी जो है वो ले लिया है, मतलब चार्जिंग पकड़ लिया है अभी। और देख ही सकते हो यहाँ पे चार्जिंग पकड़ लिया, जो कि पहले बिल्कुल फ़ोन डेड था, चार्ज भी नहीं हो रही थी, अभी यहाँ पे चार्जिंग पकड़ लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये बैटरी पूरी तरीके से जीरो परसेंट चार्ज है और यहाँ पे फ़ोन में जो है चार्जिंग पकड़ लिया, मतलब फ़ोन अब ऑन भी हो जाएगा। इसको हम बैटरी को एक बार इसको पलट लेते हैं और पीछे बैक साइड आपको हम दिखा देते हैं कि यहाँ पर ये जो कैपेसिटर शॉर्ट था इसके वजह से ये जो है दिक्कत आ रही थी, फ़ोन जो है हमारा ऑन नहीं हो रहा था, ये सेकेंडरी लाइन में शॉर्टिंग की वजह से प्रॉब्लम थी, ठीक है फ्रेंड। तो जैसे देख सकते हो फ्रेंड इसका जो चार्जिंग कनेक्टर है वो टूट गया नीचे से, काफ़ी नाजुक लगा हुआ था शायद, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ ठीक से।
तो फ्रेंड इसकी चार्जिंग कनेक्टर टूट गई है, बैटरी तो पूरी डाउन है इसकी, तो इसकी कनेक्टर देख सकते हो ये टूट गई है। तो फटाफट क्या करते हैं फ्रेंड, इसकी चार्जिंग कनेक्टर को हम सोल्ड कर देते हैं अच्छी तरीके से और उसके बाद चार्ज में भी थोड़ा लगा देते हैं। चलो तो यहाँ से हम थोड़ा सा वीडियो को पॉज भी कर देते हैं, ठीक है फ्रेंड। जैसे कि आपने देख लिया होगा, तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे इसकी चार्जिंग कनेक्टर को मैंने लगा दिया और दो परसेंट बैटरी भी इसकी चार्ज हो गई है, ठीक है। और इसको अब हम ऑन करके भी देखेंगे। और जो कैपेसिटर मैंने हटाया था बोर्ड को भी आप देख सकते हो, बोर्ड मैंने चेंज नहीं किया फ्रेंड। देख सकते हो यहाँ पे जो कैपेसिटर मैंने तोड़ा हुआ था वो अभी अभी भी देख सकते हो आप यहाँ पे, और वही फ़ोन है फ्रेंड, ठीक है। तो एक बार देख सकते हो इसको हम एक बार फ़ोन को ऑन कर लेते हैं और ऑन करने के बाद इसकी जो प्रॉब्लम थी, ऑन नहीं हो रहा था, टच वच सारी चीज़ें वर्क कर रही है या नहीं कर रही है, वो भी हम इस वीडियो में देख लेते हैं। तो चलो हम फ़ोन को पहले एक बार ऑन करते हैं। तो यहाँ पे हम फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे फ़ोन जो है हमारा ऑन हो चुका है। सैमसंग गैलेक्सी J4 plus ये मोबाइल फ़ोन है और ये इसको मैंने थोड़ा सा वीडियो यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया कि ये फ़ोन ऑन हो जाए, ठीक है, फटाफट, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है फ्रेंड। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पर फ़ोन ऑन होने वाला है। तो ये फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हो फ़ोन ऑन हो चुका है कंप्लीट, इसकी जो टच है वो भी सारी वर्क कर रही है फ्रेंड। तो अगर वीडियो पसंद, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, वीडियो में कुछ समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में भी कुछ अच्छी चीज़ें जो भी हो वो आप लिख दें। और यहाँ पर ये छब्बीस जनवरी जो है आपको रिपब्लिक डे, उसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको और आपके परिवार को फ्रेंड, ठीक है। मैं ये चीज़ मुझे पहले बोलनी चाहिए, मैं ये लास्ट में बोल पा रहा हूँ क्योंकि मैं ये <laughs> मैं भूल गया वीडियो बनाने के चक्कर में फ्रेंड, ठीक है। आज जो है छब्बीस जनवरी है, उसकी हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ आपको मेरी तरफ से। तो फ्रेंड चलो वीडियो में वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो। हम मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, टेक केयर, बाय बाय।